नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। देखिए study for civil services के छात्र हैं तो ये वाला टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करके रखिए। यूट्यूब चैनल में हमारे साथ है तो भी ये वाला टेलीग्राम ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक्स, सारा रिवीजन सब कुछ यहाँ पे बताया जाता है।
दोस्तों, मध्यप्रदेश का सामान्य ज्ञान देखने के क्रम में अब हम देखने वाले हैं राज्य के भूगोल को। मध्यप्रदेश राज्य का भूगोल किस प्रकार का है? तो अगर भौगोलिक परिदृश्य पूरा जो राज्य का है उसको बारीकी से देखा जाए तो राज्य की लंबाई कम है और चौड़ाई ज़्यादा है। और यह जो प्रदेश है अर्थात मध्यप्रदेश, ये भारत के बीच में, भारत के मध्य भाग में एक सांस्कृतिक पुल की भांति और भौगोलिक पुल की भांति काम करता है। भौगोलिक पुल इसलिए क्योंकि बीच में ये जो मध्य भाग है उसको जोड़ने का काम करता है, और सांस्कृतिक पुल इसलिए क्योंकि यहाँ पर मध्यप्रदेश को अगर देखा जाए तो इसमें जो दक्कन की संस्कृति है, यानी जो दक्षिणी हिस्सा है वहाँ की संस्कृति और उत्तरी क्षेत्र की संस्कृति का मिला-जुला अंश देखने के लिए मिलता है, और इसीलिए ये काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। अब इसके बाद देखिए, यह दक्षिणी प्रायद्वीप की बलिष्ठ देह पर मुकुट के समा-, समान शोभायमान है। जो दक्षिणी प्रायद्वीपीय क्षेत्र है, मतलब जिसे हम दक्कन का प्लेटू कहते हैं, उसके सिर पर, उसका अगर ये सिरोभाग है तो उस पर यह मुकुट के समान विराजमान है। इस प्रकार से इसकी अवस्थिति है। भाषाई आधार पर भी उत्तर और दक्षिण के मध्य में ये एक सेतु का काम करता है, इसमें कोई संदेह नहीं है। मध्यप्रदेश को उच्च भूमियों का प्रदेश भी कहा जाता है और इसकी समुद्र तल से औसत ऊंचाई, यहाँ देखिए एलिवेशन इसका दे रखा है, समुद्र तल से औसत ऊंचाई 300 मीटर है। पंडित नेहरू ने इसे हृदय प्रदेश कहा था और क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का ये दूसरा सबसे बड़ा राज्य है। क्षेत्रफल कितना है ये आपने कई बार देखा है, तीन लाख आठ हजार दो सौ बावन स्क्वायर किलोमीटर। और भारत के कुल क्षेत्रफल का यह जो राज्य है ये नौ दशमलव तीन नौ प्रतिशत कवर करता है। इतना हमने एक सामान्य भूगोल इसके बारे में जाना। कर्क रेखा यानी तेईस सही एक बटे दो अंश, ये कर्क रेखा की अक्षांशीय अवस्थिति है। तो यह मध्यप्रदेश से होकर गुजरती है, मतलब मध्यप्रदेश राज्य के भी मध्य से होकर गुजरती है। और कुल चौदह जिले, मध्यप्रदेश राज्य के चौदह जिले इसकी जद में आते हैं। भारत के जिन राज्यों से कर्क रेखा होकर गुजरती है उसमें मध्यप्रदेश एक है और मध्यप्रदेश के लगभग बीच से होकर गुजरती है तो चौदह जिलों को ये काटती हुई जाती है। वो चौदह जिले कौन-कौन से हैं आइए देख लेते हैं। यहाँ जैसा कि आप देख रहे हैं चौदह जिलों में शहडोल, उमरिया, कटनी, जबलपुर, दमोह, सागर, रायसेन, विदिशा, भोपाल, सीहोर, राजगढ़, इसके अलावा आगर, यहाँ आगरा लिखा हुआ है, आगर, उज्जैन, रतलाम, ये सब इसकी जद में आते हैं। ये जो टोटल चौदह हैं इन, इन जिलों से होकर कर्क रेखा गुजरती है। भोपाल एकमात्र संभाग है। संभागों की संख्या, संख्या मध्यप्रदेश में कितनी है? ये दस है। तो उसमें से भोपाल एकमात्र ऐसा संभाग है जिसके कि पांचों जिलों से कर्क रेखा गुजरती है। मध्यप्रदेश एक भू आवेष्टित राज्य है। भू आवेष्टित का मतलब यह है कि लैंडलॉक्ड, चारों ओर से अन्य राज्यों की सीमाएं इसको घेर रखी हैं, कहीं से जो समुद्र तट का स्पर्श है वो नहीं होता है।
और मध्यप्रदेश के सीमावर्ती राज्यों में अगर देखा जाए तो उत्तर प्रदेश से ये उत्तर में घिरा हुआ है। सीमावर्ती राज्य यानी पड़ोसी राज्यों के बारे में एकदम शुरुआत जब इस पूरे वीडियो लेक्चर की हो रही थी, मतलब इस सीरीज में जो सबसे पहला वीडियो था उसमें हमने पड़ोसी राज्यों और किसकी ज़्यादा सीमा लगती है किसकी कम लगती है इस पर चर्चा की थी। देखिए फिलहाल तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो मध्यप्रदेश राज्य में जो सीमाएं लगती हैं, उत्तर में उत्तर प्रदेश के साथ लगती है, दक्षिण में महाराष्ट्र, पूरब में छत्तीसगढ़ और पश्चिम में राजस्थान तथा गुजरात के साथ ये अपनी बाउंड्री को शेयर करता है। सबसे लंबी सीमा जो है वो यूपी के साथ है और सबसे छोटी सीमा जो मध्यप्रदेश राज्य की है वो गुजरात को स्पर्श करती है। ये पूरा डाटा है। अब अविभाजित मध्यप्रदेश को अगर देखा जाए, अविभाजित मध्यप्रदेश की बात है कि जो पहले की संरचना वाला मध्यप्रदेश था, बार बार राज्य का पुनर्गठन होता है, पहले तो 1956 में होता है, जो सबसे प्रामाणिक है, उससे पीछे वाला तो संरचना स्थिर ही नहीं थी। तो 1956 के बाद जो बड़ा बदलाव होता है वो सन 2000 में होता है, जब छत्तीसगढ़ राज्य इससे अलग हो जाता है। तो ये सब संरचनाएं हैं, लेकिन जो अविभाजित मध्यप्रदेश राज्य है उसमें नौ भौतिक प्रदेश थे। नौ जो थे वो क्या थे? भौतिक प्रदेश थे। और मध्य उच्च प्रदेश के पांच भाग थे। अब पांच भागों में आप देख रहे हैं कि सतपुड़ा मैकाल श्रेणी आती है, बघेलखंड महानदी बेसिन आता है, नर्मदा के साथ इसको आप जोड़कर देख सकते हैं। दंडकारण्य का पठार आप देख रहे हैं, जशपुर सामरी का जो क्षेत्र है वो आप देख रहे हैं, महानदी नर्मदा का बेसिन देख रहे हैं, उच्च प्रदेश ये माना जाता था। लेकिन छत्तीसगढ़ राज्य जब से इससे अलग हो गया है, छत्तीसगढ़ का इसमें से अलगाव कब हुआ? ये वाला जो राज्य क्षेत्र है ये सन 2000 में अलग हो जाता है, राज्य पुनर्गठन का जो क्रम चलता है उसमें। और उसके बाद सात ही भौगोलिक प्रदेश या भौतिक प्रदेश जो है वो बचते हैं, अर्थात जो इसमें से दो हैं वो छत्तीसगढ़ राज्य में चले गए। बचे कितने? सात टोटल बचे। इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो यहाँ आप देख रहे हैं कि महानदी बेसिन, जशपुर, सामरीपाट जो क्षेत्र है, इसके अलावा दंडकारण्य ये छत्तीसगढ़ में चले गए हैं। और बघेलखंड का जो पठार है ये मध्यप्रदेश और छत्तीसगढ़ में विभाजित हो गया है। बघेलखंड का जो प्लेटू था पहले वो पूरा मध्यप्रदेश में हुआ करता था, लेकिन अभी दोनों राज्यों के बीच में बट गया है। इसके बाद यह जो प्रदेश है इसमें छत्तीसगढ़ का भूभाग ये तीस दशमलव चार सात फीसदी था, यानी करीब अगर क्षेत्रफल के हिसाब से देखा जाए तो एक लाख सैंतीस हज़ार तीन सौ इकसठ ये किलोमीटर स्क्वायर में टोटल इसका पूरा क्षेत्रफल हुआ करता था, जितना कि इससे अलग हो गया। रोचक तथ्य कुछ यहाँ पर दिए हुए हैं जो कि ऐसे ही मनोरंजन के लिए हैं, परीक्षा में इस प्रकार के प्रश्न नहीं पूछे जाते, लेकिन जानकारी के लिए जानते रहिए। देखिए, मध्यप्रदेश एक बैठे हुए ऊंट के समान दिखाई देता है, मतलब ऐसा लगता है कि पूरा भारत का एक नक्शा है जो कि जमीनी एरिया है, और मध्यप्रदेश जो है एक बैठा हुआ ऊंट है जो कि भारत के बीच में बैठकर आराम कर रहा है, ठीक है। और अगर छत्तीसगढ़ राज्य को देखा जाए तो ये समुद्री घोड़े जैसा दिखाई देता है, समुद्री घोड़ा यानी जो हिप्पोकैम्पस होता है उसके जैसा ये दिखाई देता है। इसके बाद देखिए यहाँ पर यहाँ मध्यप्रदेश का जो सर्वाधिक अंतर्राज्यीय सीमा बनाने वाला जिला है, अंतर्राज्यीय सीमा बनाने वाला जो जिला है वो नीमच है, जबकि शिवपुरी एकमात्र ऐसा जिला है, शिवपुरी जो है वो एकमात्र ऐसा जिला है जो कि पूर्व में उत्तर प्रदेश तथा पश्चिम में राजस्थान से लगता है।
जिलों की संख्या राज्य में कितनी है? टोटल बावन है अभी तक। वर्तमान में यही स्थिति है, पचपन वगैरह कुछ नहीं है, वो सब प्रस्ताव है, अभी कुछ प्रामाणिक स्थितियाँ पैदा नहीं हुई है। उसके बाद मुरैना और शिवपुरी के बारे में आप देखिए, ये दोनों जिले ऐसे हैं जो कि उत्तर प्रदेश और राजस्थान दोनों से अपनी सीमा लगाते हैं। तो ये आपने देखा, जिलों के बारे में देखा। अब इसके बाद यहाँ के जो मुख्य शैल समूह है उनको पहले देख लेते हैं और तब इसके बाद में डिटेल देखते हैं इसका। तो देखिए यहाँ पर दिया हुआ है, ये देखिए भूगोल है ना, तो इसमें नक्शे की जहाँ आवश्यकता होगी वहाँ आपको नक्शा भी दिखाया जाएगा, मतलब मानचित्र के बिना आपको नहीं समझाया जाएगा। तो मानचित्र आगे है जहाँ आवश्यकता है। देखिए नवीन या अधुनातन जो युग था, यहाँ पर युगों के नाम दिए हैं और यहाँ पे शैल समूहों के नाम दिए हैं। तो नवीन या अधुनातन से अगर देखा जाए, अधुनातन का मतलब क्या होता है? जो नवीनतम है, आधुनिक है, और पुरातन या जो प्राचीन है वो पुराने को कहा जाता है। तो ये एलुवियम है, यहाँ पे शैल समूह के बारे में देखा जाए तो एलुवियम है। प्लीस्टोसीन युग के बारे में अगर आप देखें तो पुरातन एलुवियम या लेटेराइट है। इसके बाद लोअर इओसीन तथा अपर क्रिटेशियस, तो दक्कन ट्रैप और अंतर ट्रैपियन जो है। इसके बाद लोअर क्रिटेशियस को आप देखिए तो अपर गोंडवाना शैल समूह है। इसके बाद मध्य ट्रियासिक, अपर ट्रियासिक और कार्बोनिफेरस वाला समय देखिए तो उसमें लोअर गोंडवाना शैल समूह है। कैम्ब्रियन को आप देख सकते हैं तो इसमें अपर विंध्य शैल समूह है। इसके बाद लेट प्री कैम्ब्रियन, मतलब प्री कैम्ब्रियन का जो बाद वाला समय है उसकी बात हो रही है, तो लोअर विंध्य शैल समूह और कडप्पा क्रम की जो चट्टाने हैं, कुडप्पा इन्हें कहा जाता है। उसके बाद प्राचीन प्री कैम्ब्रियन, मतलब जो पहले का प्री कैम्ब्रियन का एकदम पुराना वाला, सबसे पुराना वाला है, तो उसमें अगर देखें तो धारवाड़ तुल्य जो शैल समूह है वो सब आते हैं। तो यहाँ पर युग दिया है और कौन से युग का शैल समूह कौन सा है ये दे रखा है। इतना हमने देखा। इसी क्रम में आगे चलते हैं। देखिए अब यहाँ पे नक्शा है और इस नक्शे में आप मध्य प्रदेश का जो भौतिक विभाजन है उसे देखने जा रहे हैं, कौन सा क्षेत्र किधर है, और ये पूरा राज्य का नक्शा है, लेकिन इसमें जिले और जो राजनीतिक स्थिति है वो नहीं। देखिए इधर से राजस्थान राज्य और गुजरात राज्य पश्चिम में इसको घेरे हुए हैं, ठीक है, और इधर है पूरा उत्तर प्रदेश। सबसे ज़्यादा जो बाउंड्री शेयर करता है मध्य प्रदेश राज्य वो यूपी के साथ करता है, और जो दिशा है वो कौन सी है, ये नॉर्थ वाली, मतलब इधर आपका वेस्ट यानी जो पश्चिम दिशा है वो हो जाती है, पश्चिम में राजस्थान और गुजरात। इसके बाद अगर आप देखें यहाँ पे उत्तर में तो उत्तर प्रदेश है, सबसे लंबी सीमा इसी के साथ लगती है। उसके बाद अगर आप इधर चले आइए यानी दक्षिण में तो महाराष्ट्र के साथ ही अपनी सीमा साझा करता है, और पूरब में अगर आप देखें तो छत्तीसगढ़ राज्य जो कि पहले कभी इसी का हिस्सा हुआ करता था उसके साथ ही अपनी सीमा साझा करता है। ये आपने देखा। अब देखिए इसमें कुछ और जो विभाजन किए गए हैं, जो मूल विभाजन है, जिसमें कि आप मध्य भारत के पठार को देख रहे हैं, यहाँ पर है, ये है आपका मध्य भारत का पठार जो कि ऐसे डॉटेड लाइन से दर्शाया गया है, वो आपका मध्य भारत का पठार है। यहाँ पे आपको ये पूरा दिखाई दे रहा है, ठीक है। इसके बाद देखिए ये मालवा का पठार है, जो खड़ी लाइनें हैं इधर वाली, ये मालवा का पूरा पठार है, ये पूरा एरिया जो है ये मालवा के पठार के क्षेत्र में आता है। यहाँ बीच में जो आप देख रहे हैं ये नदियों का पूरा बेसिन एरिया है, लंबा सा बेल्ट नुमा है, ये नर्मदा सोन नदी की घाटी वाला क्षेत्र है, और इसका जो दायरा है उसे देख लीजिएगा, ये करीब छियासी हजार वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। जबकि मालवा के पठार का अगर विस्तार आप देखें तो अट्ठासी हजार दो सौ बाईस स्क्वायर किलोमीटर यानी अट्ठाईस दशमलव छः दो प्रतिशत के आसपास ये पूरा जो एरिया है ये कवर करता है। इसके बाद और भी चीज़ें इसमें शेष हैं, जैसे कि देखिए आप यहाँ बुंदेलखंड का पठार है, ये रहा।
और यहाँ मध्य भारत के पठार को आपने देखा ही, यहाँ पे रीवा पन्ना का पठार है, इसका भी अच्छा खासा है, इकतीस हज़ार नौ सौ पचपन स्क्वायर किलोमीटर, दस दशमलव तीन छः। यहाँ पे है आपका बघेलखंड का पठार, ये रहा, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है इक्कीस हज़ार पाँच सौ सतहत्तर। और यहाँ नीचे देखिए सतपुड़ा मैकाल पर्वत श्रृंखला, ये पूरी आपको दिखाई दे रही है, तो इसे आप देख लीजिए। ये मध्य प्रदेश का पूरा भौतिक विभाजन है जो कि वर्तमान में भी प्रासंगिक है और यह वर्तमान स्थिति के आधार पर ही बनाया गया है। इसी क्रम में आगे चलते हैं, तो आगे अगर आप देखें तो यहाँ कुछ चीज़ें कही गई हैं, मतलब अब जो क्रम है या युग है उनके हिसाब से इन्हें हम बांटने वाले हैं। अच्छा एक चीज़ और, यहाँ देखिए आर्कियन समय का ग्रेनाइट नीस दे रखा है, तो ये पीछे वाला है। अब इसे डिटेल में देखना बाकी है, ये सब जो चीज़ें हैं ये फुटकर थी। मुख्य बात यहाँ से शुरू होती है। देखिए आर्कियन महाकल्प यानी रॉक सिस्टम जो उस समय का है उसके बारे में बताया गया है। तो सबसे पहले ये जानना आवश्यक है कि आर्कियन का मतलब क्या होता है। तो आर्कियन का मतलब होता है सबसे प्राचीन, सबसे पुराना, और गोंडवाना के साथ ही सबसे प्राचीन चट्टानें आर्कियन कल्प की हैं और यह प्रायद्वीपीय भारत के दो तिहाई भागों में फैली हुई हैं। इनका विस्तार जो है ये प्रायद्वीपीय भारत के दो तिहाई हिस्सों में है। दो तिहाई का मतलब क्या, दो बटे तीन भाग में फैला हुआ है। मध्य प्रदेश में सर्वाधिक विस्तार, मध्य प्रदेश में भी सर्वाधिक विस्तार आर्कियन क्रम की ही चट्टानों का है। सबसे ज्यादा विस्तार किसका है? जो आर्कियन क्रम की चट्टानें हैं उन्हीं का है। मुख्य निर्माणकारी जो उपचट्टानें हैं वो ग्रेनाइट और नीस है। ग्रेनाइट से ही नीस का निर्माण होता है। रूपांतरित चट्टानों के बारे में आपने पढ़ा ही होगा, मेटामॉर्फिक जो रॉक्स होती हैं, तो ग्रेनाइट से रूपांतरित होकर क्या बनता है? नीस बनता है। नीस को बंगाल का गुंबद या डोम नीस भी कहा जाता है। तो ये सब इसके उपनाम है, उसे जानते रहिएगा। इस क्षेत्र के मुख्य खनिज, कहाँ पे कौन से क्षेत्र में मुख्य खनिज कौन सा है ये पूछा जाता है। तो इस क्षेत्र के मुख्य खनिजों में ग्रेनाइट, मार्बल, नीस, चारकोनाइट, सिल्ट, ये सिल्ट लिखा हुआ है। इसके अलावा फाइलाइट, खोंडेराइट, क्वार्टजाइट, पिग्मेटाइट, ये सब आते हैं। भारत की सबसे बड़ी खनिज संपदा आर्कियन क्रम की चट्टानों में ही भरी पड़ी है। धात्विक अधात्विक खनिज, दुर्लभ खनिज, बहुमूल्य रत्न, तांबा, मैग्नीज, लोहा, अभ्रक आदि के निक्षेप इसमें पाए जाते हैं। तो एक अच्छा भंडार इसके अंदर समाहित है। इसके बाद यह सबसे अधिक रूपांतरण से गुजरी है। आपने देखा कि इसमें बहुत सारे तो रूपांतरित ही हैं, तो रूपांतरित है इसका मतलब यह है कि ये बहुत सारे जो बदलाव के दौर हैं उनसे गुजर चुकी है और इसकी मूल विशेषताएं और मूल स्वरूप जो है वो नष्ट हो चुका है। देखिए रूपांतरित जो शैल होते हैं उनका मूल स्वरूप मतलब ऐसा है कि जो मूल चट्टान है उसी से उनका रूपांतरण हुआ, जैसे ग्रेनाइट से नीस बन गया, तो ग्रेनाइट की जो प्रॉपर्टी है वो नीस के अंदर नहीं होती है, या मिक्सचर होता है, कुछ दूसरी प्रॉपर्टी और कुछ जो ग्रेनाइट की प्रॉपर्टी है वो पाई जाती है। तो इस प्रकार से इनका मूल जो स्वरूप और विशेषता है वो नष्ट हो चुकी है, कुछ नया ही स्वरूप धारण कर चुके हैं। और ये चट्टानें कैसी हैं? ये जीवाश्म रहित हैं, इनके अंदर फॉसिल्स नहीं पाए जाते, क्योंकि इनका निर्माण जीवाश्म की या जीवों की उत्पत्ति से पहले का है। जीवाश्म का मतलब क्या होता है? जीवों के जो अंश हैं या जीवों के जो अश्म हैं वो यहाँ पे उपस्थित होते हैं। तो जब जीव ही नहीं थे तो उनके जीवाश्म कहाँ से आएंगे? तो इसका मतलब यह है कि ये चट्टानें उस समय बन चुकी थी, मतलब उस समय से पहले बन चुकी थी जिस समय तक कि जीव पृथ्वी पर आते हैं। बनने का क्रम जिस चट्टान का रहता है और उस समय जीवों की उत्पत्ति होती है तो जीव इस पर मरते हैं, उसके बाद नई परत बन जाती है, तो बीच में वो सैंडविच हो जाते हैं, दब जाते हैं और वहां पर जीवाश्म बन जाते हैं। लेकिन ऐसी कंडीशन इनके साथ थी नहीं, ये पहले से ही बनी हुई थी। इसका मतलब यह है कि ये बहुत पुरानी है, ये कहने का तात्पर्य।
और इसका मतलब ये भी है कि इन्हें प्राइमरी रॉक कहा जा सकता है, तो वही दिया हुआ है कि जीवों की उत्पत्ति से पहले का इनका निर्माण है, भ्रंश और शल्कित स्वरूप बहुत ही संकुचित है और इसलिए इन्हें प्राथमिक चट्टानें या प्राइमरी रॉक कहा जाता है। तो ये ध्यान दीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण बात कही गई है। तो भारत की आर्कियन युग की जो प्रमुख चट्टानें हैं उनको प्रायद्वीपीय नीस कहा जाता है। इसका निर्माण बृहत और सूक्ष्म जो नीस कण है उनसे हुआ है। बुंदेलखंडी नीस के क्रिस्टल बड़े हैं, जबकि चारकोनाइट नीस जो है यानी नीलगिरी नीस के बारे में कहा जा रहा है, इसे मिटा दीजिए और फिर से देखिए। यहाँ देखिए बुंदेलखंडी नीस जो है इसके क्रिस्टल कैसे हैं, बड़े हैं, जबकि जो चारकोनाइट नीस है यानी नीलगिरी नीस, उसके कणों का जो आकार है वो छोटा होता है। इसका नामकरण जॉब चारनाक के आधार पर चारकोनाइट किया गया है। तो ये चारनाक जो है इसे आप देखते हैं कलकत्ता के संस्थापक के तौर पर वैसे ही। यहाँ तक हमने आर्कियन क्रम की चट्टानों को देखा। अब इसके बाद धारवाड़ शैल समूह को देख लीजिएगा। तो निर्माण की प्रक्रिया का अगर हम दूसरा चरण देखें तो आद्य महाकल्प की चट्टानें अपक्षरित होती हैं, यानी उनमें क्षरण होता है, और इनसे जो पदार्थ, इनके टूट फूट से जो पदार्थ निकलते हैं वहीं से धारवाड़ शैल शैल जो है वो प्रारंभ होते हैं, ऐसा माना जाता है। प्रारंभिक जो जलद चट्टानें हैं वो अभी मौजूद हैं और बाद में यह भी फाइलाइट, सिस्ट, स्लेट आदि में बदल गई थी। सबसे पहले इन चट्टानों की खोज कर्नाटक के धारवाड़ जिले में की गई थी। रॉबर्ट ब्रूस फूट ने इन चट्टानों का नाम धारवाड़ रखा। चिल्पी श्रेणी जो कि बालाघाट में है वो तांबा मैग्नीज, सौसर श्रेणी जो छिंदवाड़ा में है वो मैग्नीज तथा जबलपुर में ग्रीन स्टोन रंगीन संगमरमर की जो चट्टानें हैं, ये सब जो आप देख रहे हैं ये धारवाड़ समूह से ही जुड़ी हुई है। इनका संबंध किससे है? धारवाड़ समूह की चट्टानों से है। चिल्पी श्रेणी को आप देखिएगा यहाँ पर है तो तांबा, स्लेट, फाइलाइट ये सब प्रचुर मात्रा में यहाँ से प्राप्त होता है। सिकोली श्रेणी को अगर आप देखें तो संगमरमर, अभ्रक, सिस्ट ये सब पाए जाते हैं। इसके अलावा आप क्लोपेज जो क्लोज पेट कहा जाता है इस क्रम को देखें तो ये भी धारवाड़ क्रम का ही एक हिस्सा है, इसमें कोई संदेह नहीं। इन चट्टानों का हिस्सा बालाघाट और छिंदवाड़ा जिलों में फैला हुआ है, यहाँ तक आप देख रहे हैं। क्लोज पेट में कम क्वार्ट्जाइट, मैग्नीज तथा यहाँ आप देख रहे हैं ये क्लोज पेट क्रम है, इसे सुधार लीजिएगा। क्लोज पेट क्रम में क्वार्ट्जाइट, मैग्नीज, कॉपर पायराइट मलाजखंड बालाघाट में पाए जाते हैं। ये सब जो यहाँ से प्राप्ति होती है खनिजों की वो दे रखा है। बालाघाट जिले का मलाजखंड तांबे का बृहद भंडार है। सकोली क्रम की चट्टानों को अगर आप देखें तो इनका विस्तार जबलपुर जिले में है और इसमें अभ्रक, सिस्ट, डोलोमाइट तथा संगमरमर के निक्षेप पाए जाते हैं और सबसे उच्च गुणवत्ता का जो संगमरमर है वो भेड़ाघाट से प्राप्त होता है। संसार में अगर देखा जाए तो जो क्रम है ये सौसर क्रम की चट्टानों के बारे में कहा जा रहा है, एक लंबी पट्टी पाई जाती है। महाराष्ट्र और नाग, महाराष्ट्र का जो नागपुर है वहां से मध्य प्रदेश का जो छिंदवाड़ा है वहां तक ये फैली हुई है। और ये जो पेटी है जिसका विस्तार आपने देखा, इसमें अभ्रक, सिस्ट, संगमरमर, क्वार्ट्जाइट और मैग्नीज की अधिकता है, ये सब यहाँ पे बहुतायत पाए जाते हैं, ऐसा आप देख रहे हैं। इसी क्रम में यहाँ कड़प्पा विंध्य शैल समूह जो है उसको देख लेते हैं। तो देखिए धारवाड़ समूह का ही कुछ भाग जो है ये मोड़दार पर्वतों में बदल गया और समय के साथ यह पर्वत अपर्दित होकर समतल होने लगे और इन समतलों के ऊपर विभिन्न चट्टानों के चट्टानों का निक्षेपण होता है और पुराने संघ की यह चट्टानें अपेक्षाकृत अधिक प्राचीन शैल समूह है। इसमें कठोर और ठोस शैल, क्वार्ट्जाइट, चूना पत्थर की तहें प्राप्त होती हैं और यह चट्टानें कम कायांतरित हैं। ये सब इसकी विशेषता है, तो इन चट्टानों को बहुत ध्यान से देख लीजिएगा। कड़प्पा चट्टान क्रम को देखेंगे, बिजावर को देखेंगे, ये सब उपक्रम है असल में।
ठीक है, कड़प्पा चट्टान क्रम जो है उसके अंदर दो उपक्रम पाए जाते हैं, तो उनको हम देखेंगे, लेकिन पहले शुरुआत करते हैं। तो इसका मुख्य विस्तार छत्तीसगढ़ में है। छत्तीसगढ़ का जो समतल यानी मैदानी इलाका है वहां पर इसका मुख्य फैलाव है। नर्मदा सोन घाटी में भी यह शैल समूह कुछ अंश के रूप में प्राप्त होता है, यानी मध्यप्रदेश में अगर कहा जाए तो ये आंशिक रूप से प्राप्त होता है और जो इसका मूल स्वरूप है वो छत्तीसगढ़ में चला गया है। अब यहाँ पे इन जो मध्यप्रदेश की अगर सिर्फ बात की जाए, छत्तीसगढ़ को इसमें से छोड़ दिया जाए, तो कड़प्पा क्रम की जो चट्टानें हैं उसके दो उपक्रम यहाँ पर पाए जाते हैं। कौन कौन से उपक्रम हैं आइए देखते हैं। तो बिजावर उपक्रम है, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, बिजावर श्रेणी निचले कटप्पा की ऊपरी तह का नाम है। निचला जो कटप्पा क्रम है उसकी ऊपरी जो सतह होती है उसको बिजावर कहा जाता है। बिजावर श्रेणी में चूना पत्थर, सफेद पत्थर, बलुआ पत्थर, हेमेटाइट, क्वार्ट्जाइट, किम्बरलाइट, मतलब ये हीरे के लिए प्रसिद्ध है, आदि यहाँ पे मौजूद है। और बिजावर पन्ना, सतना, रीवा, कटनी और छतरपुर तक फैला हुआ है। ग्वालियर श्रेणी भी बिजावर का ही परिवर्तित स्वरूप है। ग्वालियर श्रृंखला जो आप देखते हैं वह भी बिजावर का ही परिवर्तित स्वरूप है, ऐसा यहाँ पर दिया हुआ है, इसे ध्यान दीजिएगा। इन चट्टानों के आधार पर बलुआ पत्थर तथा क्वार्ट्जाइट चट्टानों के निक्षेपण दिखाई देते हैं तथा इसके ऊपर चूना पत्थर का जमाव पाया जाता है। इन चट्टानों की परतों के बीच में बेसाल्ट की चट्टानें हैं और इसमें हीरे के निक्षेप पाए जाते हैं, ये बड़ी बात है। इसके बाद ग्वालियर उपक्रम को देखिएगा तो ग्वालियर उपक्रम की जो चट्टानें हैं ये ग्वालियर के निकट पाई जाती हैं। इसमें बलुआ पत्थर है, शैल, क्वार्ट्जाइट, चूना पत्थर, बेसाल्ट, लावा के निक्षेप। इस उपक्रम की जो ऊपरी चट्टानें हैं ये मोरार कहलाती हैं और निचली चट्टानें जो हैं इनको पार कहा जाता है। तो ये मोरार और पार ध्यान दीजिएगा किसको कहा जाता है, शब्द पूछे जा सकते हैं। इसी क्रम में विंध्य शैल समूह को आप देखेंगे तो विंध्य शैल समूह जो है इसमें पुराना संघ पर्वतमाला के क्रम में ये मुख्य शैल समूह कहा जाता है। विंध्यन पर्वतमाला के नाम पर इस क्रम की चट्टानों का नामकरण हुआ है। आर्कियन क्रम की चट्टानों के बाद मध्यप्रदेश की दूसरी सबसे अधिक विस्तृत चट्टानें जो है वो विंध्य क्रम की हैं। पूर्व से पश्चिम तक इनका विस्तार करीब 1050 किलोमीटर तक है। क्षेत्रफल की अगर बात की जाए तो लगभग एक लाख किलोमीटर स्क्वायर में ये फैले हुए हैं। यह शैल समूह नर्मदा के उत्तर में गंगा यमुना के मैदान के मध्य तक विस्तृत है, फैले हुए हैं, उतना विस्तार उनका देख रहे हैं आप। और इनका जो मुख्य भाग है वो दमोह में स्थित है। इसी में गुडविल या सद्भावना शिखर जो कि सबसे ऊंची चोटी है वो देखी जाती है। नर्मदा के उत्तर, नर्मदा का जो उत्तर में निचला विंध्य क्षेत्र है यानी असम सीरीज आप उसे कह सकते हैं, इसमें शैल, शैल का मतलब यहाँ पे शैल से है, चूना पत्थर, बलुआ पत्थर ये सब मौजूद होते हैं। और उत्तर के मैदानों और दक्कन के पठार के बीच में ये विभाजक के समान काम करता है। ये कुछ चीजें आपने देखी। आगे बढ़ते हैं, निर्माणकारी उपक्रम को देखिएगा तो यहाँ पर है सेमरी उपक्रम, ये निचला विंध्य क्रम है। मुख्यतः पूर्वी मध्यप्रदेश की जो सोन घाटी है वहां पर यह उपस्थित है। वलय और भ्रंश यहाँ की आम बात है। और इस उपक्रम में मुख्य खनिज संपदा बलुआ पत्थर, चूना पत्थर, सामान्य शेल आदि पाए जाते हैं। यहाँ चूना पत्थर की बहुतायत के कारण सीमेंट उद्योग काफी फला फूला है। दमोह और सागर वाला जो क्षेत्र है उसके दक्षिण में गुंबद जैसी जमीन और निचली घाटियां देखी जाती हैं। ये सब भी सेमरी का ही भाग है। इसके बाद कैमूर उपक्रम को देखिएगा तो ये ऊपरी विंध्य क्रम है, ये वाला निचला था और ये कैसा है, ये ऊपरी है, मतलब कैमूर भांडेर रीवा वाला क्षेत्र इसको कहा जाता है। तो यह उपक्रम ज्वार नदमुख यानी जिसे एस्चुरी आप कहते हैं और नदी घाटियों से विकसित हुआ है। कैमूर उपक्रम का विकास या विस्तार आंशिक रूप से बुंदेलखंड और अधिकतर बघेलखंड में है। इसमें बलुआ पत्थर, कांग्लोमरेट आदि पाए जाते हैं, इसे आप क्रम से देख रहे हैं। और पन्ना, सतना, रीवा में इसका मुख्य विस्तार पाया जाता है। यहाँ पे आप देख लीजिएगा, इन स्थानों को देखिएगा। कैमूर की एक पहाड़ी पुलकोवा के पास केन तथा अन्य नदियों ने कगारों का निर्माण किया है। तो ये सब संरचनाएं हैं, स्थलाकृतियां हैं जिन्हें कि आपको ध्यान देना है। भांडेर उपक्रम को अगर आप देखें तो सागर, सतना और दमोह जिलों में पठारी भागों में ये फैला हुआ है और यहाँ दो मुख्य शैल समूह गानोरगढ़ और सिरबू पाए जाते हैं। चूना पत्थर और बलुआ पत्थर यहाँ बहुतायत मिलते हैं, ठीक है। तो ये जो बहुतायत चीजें मिलती हैं इसको ध्यान दीजिएगा कि कहाँ से कौन सा ज्यादा मिलता है। रीवा उपक्रम सागर, सतना, पन्ना, दमोह, कटनी, राजगढ़ तक फैला हुआ है। रीवा उपक्रम की जो पठारी, रीवा उपक्रम का जो हिस्सा है ये पठारी भाग में है और इसमें दो शैल समूहों यानी पन्ना शैल समूह और झिरी शैल समूह में इसको बांटा गया है। पन्ना शैल जो है ये निचली परत है और जो झिरी है ये ऊपरी परत है, इसको ध्यान देना है। पन्ना शैल में कांग्लोमरेट की खदानें, हीरे का भंडार, ये सब पाया जाता है। और रीवा उपक्रम जो है इसके मुख्य खनिज अगर देखा जाए तो सागर, सतना, दमोह आदि क्षेत्रों में हीरा, चूना पत्थर, बलुआ पत्थर ये सब पाए जाते हैं। तो ये सब यहाँ के खनिज हैं और किस क्षेत्र से कौन सा खनिज निकल रहा है ये काबिले गौर है, इसे ध्यान देना है आपको। और आगे देखते हैं तो यहाँ अगर आप देखें तो विंध्य शैल समूह की जो विशेषताएं हैं वो स्वयं में अद्वितीय है और जीवाश्म रहित ये शैल समूह समूह है, इसके अंदर जीवाश्म नहीं पाए जाते हैं। ऐसा माना जाता है कि जीवाश्मों के अर्थात जीवों के निर्माण से पहले ही ये बन चुके थे, इनका निर्माण कार्य पूर्ण हो चुका था। इसके बाद आप देख रहे हैं कि इनका निक्षेपण क्षैतिज हुआ है, क्षैतिज इनका ऐसे निक्षेप हुआ है। दरारें और भ्रंश यहाँ पे बहुत मात्रा में पाए जाते हैं। ग्रेट बाउंड्री फॉल्ट यानी सीमांत भ्रंश अरावली से विंध्य को, यहाँ देखिए एक फॉल्ट है, भ्रंश है। आप देखते हैं ना कि वलन और भ्रंश पड़ जाते हैं, तो ये दोनों प्रक्रियाएं जो है ये टेक्टोनिक प्लेट मूवमेंट के कारण होती हैं। तो किसी समय जो प्लेट विवर्तनिकी है वो यहाँ पे सक्रिय रही होगी, सक्रिय तो हमेशा रहती है लेकिन ये बड़े पैमाने पर सक्रियता है। इस तरह के जब भ्रंश बनते हैं तो उस समय बहुत ही ऊंचे परिमाण का भूकंप आता है, विनाशकारी भूकंप होता है, तो उसी का नतीजा होता है कि इस प्रकार के भ्रंश या जो वलय हैं वो पड़ते हैं। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो सीमांत भ्रंश जो है ये अरावली से विंध्य को अलग करने वाला 800 किलोमीटर लंबा भ्रंश है, 800 किलोमीटर लंबा भ्रंश है, यानी अच्छा खासा है। और अरावली और विंध्य समूहों के बीच में पश्चिम पश्चिमी जो मध्य प्रदेश है उसमें चट्टानें पंद्रह, यहाँ ध्यान से इस आंकड़े को देखिएगा, 1500 मीटर से भी नीचे धंस गई, इतना ज़्यादा वो नीचे धंस जाती हैं। ये भ्रंश होता है। भ्रंश का मतलब है कि ज़मीन जो है वहाँ से नीचे धंस जा रही है, मतलब बीच में से दरार आती है और अंदर गड्ढा हो जाता है और ज़मीन के दो जो टुकड़े हैं या प्लेटें हैं वो दोनों एक दूसरे से दूर चली जाती हैं। देखिए जो प्लेट मूवमेंट होते हैं, मतलब टेक्टोनिक प्लेट का मूवमेंट होता है, उसमें सामान्य तौर पर दो ही प्रकार के मूवमेंट होते हैं, तीसरा वाला जो होता है वो तो समांतर होता है। एक तो दोनों प्लेटें जो है वो एक दूसरे की ओर गतिमान होती हैं, तो जब एक दूसरे की ओर गतिमान होगी तो यहाँ पर संपीड़न बल काम करता है और संपीड़न बल इन्हें सिकोड़ देता है, मतलब दोनों एक ही तरफ मूव कर रही हैं तो एक बार आपस में टकराएंगी और उसके बाद या तो सबडक्ट होंगी, मतलब एक दूसरे के ऊपर चढ़ जाएगी, और नहीं तो फिर इसमें फोल्ड पड़ जाएंगे, दोनों स्थितियाँ होती हैं। और नहीं तो फिर क्या होता है कि दो प्लेटें नहीं है, एक ही प्लेट है, तो उसमें भी खिंचाव बल उत्पन्न होता है तो बीच से इसमें दरार आ जाती है, तो भ्रंश पड़ जाता है। या दोनों तरफ से अगर संपीड़न बल काम करता है तो यहीं पर फोल्ड पड़ जाते हैं, मोड़ पड़ जाता है, तो उसको वलन कहा जाता है। तो ये सब भौगोलिक प्रक्रियाएं हैं।
अब यहाँ पर क्या होता है, तनाव बल काम करता है दोनों ओर से और बीच से जमीन ऐसे फट जाती है, और फटने पर कितना गहरा गड्ढा होता है, तो ये 1500 मीटर से भी ज़्यादा जो जमीन है वो नीचे धंस जाती है और एक विशालकाय भ्रंश यहाँ पर तैयार हो जाता है। इसके बाद विंध्य क्रम के अगर विस्तार की आप बात कीजिएगा तो छोटा नागपुर, बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, इतने तम, जो रेंज है वहां तक ये फैला हुआ है। और इन शैलों का रंग लाल है, लाल क्या गेरुआ आप कह सकते हैं, उस ढंग का है। और शेर शाह सूरी का मकबरा जो कि सासाराम बिहार में है, लाल किला ग्वालियर का दुर्ग, मध्य प्रदेश का अशोककालीन स्तूप, सांची भरहुत, सारनाथ स्तूप, चौखंडी धमेख, ये सब ये विंध्य के लाल बलुआ पत्थरों से ही बने हुए हैं। इनका निर्माण कैसे हुआ है? ये लाल बलुआ पत्थरों से ही हुआ है। चौखंडी अलग है और धमेख अलग है, दो अलग अलग स्तूप हैं जो कि वाराणसी में। इसके बाद आगे चलते हैं, दोनों को मिलाकर सारनाथ स्तूप कहा जाता है। इसके बाद आर्य शैल समूह को आप देखेंगे तो आर्य क्रम में अगर देखा जाए तो गोंडवाना समूह को शामिल किया जाता है और मध्य प्रदेश से गोंडवाना क्रम की जो चट्टानें हैं वो बघेलखंड और सतपुड़ा से प्राप्त होती हैं। गोंडवाना क्रम की चट्टानें बघेलखंड और सतपुड़ा से प्राप्त होती हैं, दो बार लिख दिया है। गोंडवाना क्रम से मिलते जुलते शैल समूह दक्षिण अफ्रीका, मेडागास्कर, ऑस्ट्रेलिया और दक्षिण अमेरिका में मिलते हैं, अर्थात यह किसी समय आपस में जुड़े थे। तो वो तो एक कॉमन सिद्धांत है जिसे कि आप वेगनर की थियोरी कहते हैं। तो वो जो कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट की थ्योरी थी, उससे पहले ये मान्यता थी कि पूरी पृथ्वी पर एकमात्र स्थलखंड बहुत बड़ा सा था जो कि महान महाद्वीप था और एक महान महासागर था। तो जो महान महाद्वीपीय खंड था उसको पैंजिया कहा जाता था, ये पैंजिया होता था। और जो बड़ा सा बाहर का जलीय क्षेत्र था, एकमात्र महासागर था, उसको पैंथालासा कहा गया। बाद में क्या होता है, समय के साथ साथ और जो कॉरियोलिस फोर्स और अन्य प्रकार के बल होते हैं, तो उन सब गतियों और बलों के परिणाम स्वरूप जो ये पैंजिया है इसके अंदर विखंडन की प्रक्रिया शुरू होती है और इसमें दो हिस्से हो जाते हैं। एक तो ऊपर वाला हिस्सा है जो कि लॉरेंशिया या अंगा, अंगारा लैंड कहलाता है और नीचे वाला भाग जो था ये गोंडवाना लैंड कहलाता है। लॉरेंशिया जो है ये उत्तर की ओर प्रवाहित हो जाता है और गोंडवाना जो है ये दक्षिण की ओर प्रवाहित हो जाता है। और इसी प्रकार से पूरा जो भारत और अन्य जो जितने भी देश हैं, महाद्वीप हैं, इनका निर्माण होता है। बाद में ये जो गोंडवाना लैंड और लॉरेंशिया यानी अंगारा लैंड है, इनका भी विभाजन होता है और इनके द्वारा अलग अलग महाद्वीपों की रचना होती है। और ये अभी भी चल रही है, ऐसा नहीं है कि ये थम गई। आपने सुना होगा अभी न्यूज़ में कि एक जीलैंडिया नाम का जो महाद्वीप है वो नया खोजा गया है। तो ये कैसे बन गया? ये इसी प्रकार की जो गतिविधियां होती हैं वैसे ही बनता है, समय के साथ परिवर्तन होते हैं और हो रहे हैं और होते रहेंगे भी। ठीक है, आगे देखते हैं। यहाँ पर पैंजिया और पैंथालासा के बारे में वही ब्यौरा दिया गया है कि अंगारा लैंड या लॉरेंशिया है, गोंडवाना लैंड है, तो यह सभी जितने थे ये गोंडवाना लैंड से जुड़े हुए थे। और शैल समूह के तीन भाग आप देख पा रहे हैं, एक तो लोअर गोंडवाना शैल समूह है, मध्य गोंडवाना है और अपर गोंडवाना है। ये सब शैल समूह है जो कि तीन भागों में यहाँ पर बटे हुए हैं। अब ये है क्या चीज़, आइए इनके बारे में देख लेते हैं। तो लोअर गोंडवाना को देखिएगा। लोअर गोंडवाना ये जो कल्प है इसके प्रथम शैल समूह के तौर पे तालचीर के नाम से पुकारे जाते हैं और यह सोन महानदी घाटी मतलब सोन महानदी घाटी तथा सतपुड़ा क्षेत्रों से मिलते हैं। और इस समय दक्कन का पठार, मतलब जिस समय के हैं, ऐसा माना जाता है कि दक्कन का पठार हिमयुग की चपेट में था। और तालचीर शैल समूह के ऊपर यहाँ आप देख रहे हैं करहरबारी, बरकार और मुटूर स्तर स्थित है, ये सब स्तरों के नाम है। और पेंच घाटी या मोह पानी के जो कोयला क्षेत्र है ये जो बरकरार स्तर है उसके अंतर्गत आते हैं।
अब इसके बाद देखिए मध्य गोंडवाना को, तो यह मुख्य रूप से सतपुड़ा में विकसित हुआ है और इस क्रम के चारों ओर चार स्तर जो है ये पंचेट, पंचमढ़ी, देनवा और बागरा विस्तृत है। सोन महानदी क्षेत्र में परसों और टिक्की के नाम से इन्हें जाना जाता है। पंचमढ़ी क्षेत्र में भारी आकार की मोटी तहों, तहों वाला जो बलुआ पत्थर है वो प्राप्त होता है। लोहा ज़्यादा होने के कारण ये लाल पीले रंग का है। तो ये सब इसके बारे में विस्तार है, इसके बारे में जानकारी है जिसे कि आप देख रहे हैं। इसके बाद नीचे देखिएगा अपर गोंडवाना के बारे में कहा गया है, तो इसका विस्तार सतपुड़ा और बघेलखंड दोनों में है। सतपुड़ा और बघेलखंड दोनों में है और इसमें अधिकतर बलुआ पत्थर और शेल पाए जाते हैं। कोयले की कुछ तहें भी पाई जाती हैं, कुछ वानस्पतिक पदार्थ और चूना पत्थर भी पाया जाता है। और सतपुड़ा क्षेत्र में यह चौगान जबलपुर स्तर के नाम से जानी जाती है। प्रथम जो स्तर है उसमें चूना पत्थर, क्ले, इसके अलावा बालू पत्थर, कांग्लोमरेट की तहें पाई जाती हैं। दूसरा जो स्तर है उसमें मुलायम विशालकाय बालू के पत्थर, सफेद पीले जो शैल, कोयले की तहे आदि हैं वो सब मिलती हैं। इसके बाद क्रिटेशियस जो कल्प शैल समूह है उसको आप देखिएगा तो गोंडवाना के बाद यह बना हुआ है और इसके दो भाग हैं, एक तो बाघ सीरीज है और दूसरी लमेटा सीरीज है। इसे ध्यान से देखिएगा। तो जो बाघ सीरीज है ये नर्मदा घाटी शैल समूह के अंतर्गत आती है। इसका निर्माण यहाँ पे ये इसका होगा, ठीक है। तो इसका निर्माण नदियों द्वारा तथा एस्चुरी जो बनती है, मतलब ज्वार नदमुख के बारे में कहा जा रहा है, तो वहां से आने वाली मृदा से हुआ है। और लमेटा को अगर आप देखें तो इसका निर्माण बाघ सीरीज के तुरंत बाद हुआ है। चर्ट, सिलिका और मिश्रित चूना, इसके अलावा ग्रिट, क्ले, बालू पत्थर आदि यहाँ पे प्रमुख शैल है। दक्कन ट्रैप को अगर आप देखें तो दक्कन प्लेटू का ये ऊपरी भाग है जिसको कि दक्कन ट्रैप कहा जाता है। ट्रैप का मतलब ये होता है कि चारों ओर से घिरा हुआ क्षेत्र और ये बीच में धंसा हुआ है, मतलब चारों ओर से ये आच्छादित है और बीच में कैसा है, बीच में गहरा है। क्रिटेशियस काल में ज्वालामुखी से निकले लावे के फैलने से दक्कन ट्रैप बना हुआ है, ऐसा माना जाता है। मतलब ज्वालामुखी का लावा निकला, फैला और चारों ओर जम गया तो चारों ओर का क्षेत्र ऊंचा हो गया और बीच का क्षेत्र जो है वो गड्ढे के नुमा रहा, तो ये ट्रैप है। इसके बाद निचला दक्कन, यहाँ पे दक्कन ट्रैप के भी विभाजन है, तो उसे आप देख लीजिए, तीन भाग हैं इसके टोटल। निचला है, मध्यवर्ती है और ऊपरी है। तो निचला अगर देखा जाए तो यहाँ नर्मदा नदी यानी मध्य प्रदेश में निचला ट्रैप पाया जाता है, ऊंचाई मात्र 150 मीटर है और इसमें राख और जीवाश्म पाए जाते हैं और इसी में बाघ लमेटा सीरीज की रचनाएं भी पाई जाती हैं। मध्यवर्ती को अगर देखा जाए तो यह मालवा के पठार का अधिकतर हिस्सा कवर करता है और मध्य भारत के पठार दक्कन ट्रैप का मध्यवर्ती भाग ये देखा जाता है। 1200 मीटर ऊंचा यह ट्रैप जीवाश्म रहित है, इसके अंदर जीवाश्म नहीं पाए जाते। ऊपरी ट्रैप को अगर आप देखें, एकदम लास्ट वाला ये तीसरा है, तो महाराष्ट्र और गुजरात में इसका अधिकतम भाग तथा मध्य प्रदेश में मालवा का पठार दक्षिण पश्चिमी दक्षिण पूर्वी पठारों तक ये फैला हुआ है और इसमें जीवाश्म प्रचुर मात्रा में प्राप्त होते हैं। ये आपने देखा। इसी क्रम में अब टर्शियरी जो शैल समूह है उसको देख लेते हैं। तो यहाँ आप देखें कि संपूर्ण भारत में वर्तमान विकास का जो अंतिम और सबसे महत्वपूर्ण काल है वो टर्शियरी समय माना जाता है, यानी टर्शियरी काल माना जाता है। गोंडवाना लैंड के टूटने और बिखरने का क्रम लगातार चल रहा था और यहाँ तक आते आते प्रक्रियाएं तेज हो जाती हैं और इसी समय दक्कन के पठार को वर्तमान स्वरूप प्राप्त होता है, जबकि उत्तर में टेथिस सागर में भारतीय प्लेट का धसाव होने से यूरेशियन चाइना प्लेट ऊपर की ओर उठने लगती है। यहाँ देखिए वलन कैसे पड़ते हैं। जो भारतीय महाद्वीपीय प्लेट है वो जाकर टेथिस सागर के अंदर धंसने लगती है, मतलब सबडक्ट होने लगती है। और जो टेथिस सागर नाम की उथली जल संधि बीच में होती है, जहां आज के समय में हिमालय पर्वत खड़ा है, तो वो धीरे धीरे करके ऊंची होने लगती है और वहाँ के जो अवसाद हैं वो आकर यहाँ मैदानी क्षेत्र का, समतल मैदानों का निर्माण करते हैं। खैर वो अलग चीज़ है। अब इसके बाद होता यह है कि कुछ समय बाद टेथिस सागर विलुप्त हो जाता है और यहाँ से जो ज़मीन है ये ऊंची उठती जाती है और इसमें मोड़ पड़ जाते हैं, वलन पड़ जाते हैं और एक वलित पर्वत आकर खड़ा हो जाता है जो कि अभी भी अपने बनने के क्रम में है और वही है हिमालय पर्वतमाला, विश्व की सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला। तो इसे आप देख रहे हैं और ये प्रक्रिया अभी भी चल रही है, इसीलिए हिमालय का जो क्षेत्र है वो अभी भी अस्थिर है। हालांकि अब तो पूरा भारतीय क्षेत्र कहीं भी भूकंप आ सकते हैं, लेकिन हिमालयी क्षेत्र में लगातार भूकंपों का जो संकेत है वो इस बात की ओर इशारा करता है कि ये अभी भी बन रहा है, युवा अवस्था में है और अभी भी लगातार लंबा हो रहा है और इसके लिए इसमें लगातार परिवर्तन हो रहे हैं, ये आप देख रहे हैं। और हमारी जो भारतीय जमीन है वो जो यूरेशियन प्लेट है उसके नीचे अभी भी जा रही है, खिसकती जा रही है, अंदर धंसती जा रही है। इतना आपने देखा। अब आगे क्या होता है, तो आगे ये होता है कि आंतरिक दबाव के कारण मध्य प्रदेश में नर्मदा और सोन नदियों का निर्माण होता है या घाटियों का निर्माण होता है। मतलब ये घाटियां कैसे बनती हैं? असल में होता यह है कि वलन पड़ रहे हैं, तो वलन का मतलब यह है कि मोड़ पड़ रहे हैं, दबाव वहां पे डाला जा रहा है। तो उस दबाव का जो नतीजा है वो यहाँ मध्य क्षेत्र में भी आता है और नर्मदा और सोन घाटियां इसी प्रकार से बनती हैं। और यहाँ की जो नदियां हैं उनको वास्तविक स्वरूप भी इसी प्रकार से प्राप्त होता है। नर्मदा सोन घाटियों और अरावली की श्रेणियों के बीच में त्रिभुजाकार पठार, इसके अलावा मध्य उच्च प्रदेश के नाम से ये जाना जाता है। इसकी जो उत्तरी सीमा है वो साधारणतः यमुना नदी के द्वारा बनाई गई है और यह एक प्रपाती कगार है। आमतौर पे होता यह है कि नदियां जो है वो अपना रास्ता खुद बना लेती हैं, बात तो सही है, लेकिन जो दक्कन की नदियां हैं उनके अंदर इतनी ज़्यादा ताकत नहीं होती है कि वो अपने तीव्र वेग के साथ चट्टानों को बहुत अच्छे से तोड़ लें और एक बहुत बड़े बेसिन का निर्माण कर लें। तो इसका मतलब यह है कि उनके बेसिन के निर्माण में कुछ अन्य बलों का भी योगदान रहा होगा। तो यहाँ जो बल काम किया है उसे आप देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ देखिए कुछ और बातें बताई गई हैं। तो इसमें यह कहा गया कि नर्मदा सोन घाटी का जो क्षेत्र है उसमें विंध्याचल श्रेणी की जो अधिकतम ऊंचाई है वो आठ सौ इक्यासी मीटर है और पूर्व की ओर बढ़ने पर यह कम हो जाती है। अतः भांडेर में इसकी ऊंचाई सात सौ बावन मीटर तथा कैमूर श्रेणी में ये छह सौ छियासी मीटर पाई जाती है। ये कुछ क्रम है जिसे कि आप यहाँ पर लगातार देख रहे हैं। और यहाँ से कुछ नदियाँ निकलती हैं, नदियों के नाम देखिएगा, जैसे कि चंबल, बेतवा, केन। अभी केन बेतवा जो लिंक परियोजना है उस पर फिर से अमल होने की बात चल रही है, उसका कितना सार्थक परिणाम निकलेगा और कितना निरर्थक ये समय बताएगा। तो ये है। और उत्तर की ओर संपूर्ण मध्य प्रदेश जो उच्च प्रदेश है वहां से बहती हुई यमुना से, यमुना वाले क्षेत्र में ये मिल जाती है। मतलब ये यमुना की सहायिकाएं हैं तो यमुना में जाकर मिल जाती हैं, ये कहा गया है। इसलिए मध्य उच्च प्रदेश को गंगा बेसिन का हिस्सा भी माना जाता है, ऐसा माना जाता है। तो यहाँ तक हमने इस भूगोल को कंप्लीट किया है, लेकिन अभी ये पूरा नहीं हुआ है, अभी बहुत कुछ जानना बाकी है, तो वो सब होगा अगले लेक्चर में। इसमें इतना ही और तब तक के लिए नमस्कार।